हेलो फ्रेंड्स, मैं Rani Rani Foods And Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी, डिलीशियस, मज़ेदार सा पास्ते की रेसिपी और बिल्कुल क्रीमी पास्ता हमारा बनकर तैयार होगा। टेस्ट ऐसा कि सब चट कर जाएंगे और बनाना बिल्कुल आसान, ना कोई सॉस बनाने की टेंशन, ना कुछ और, और सिर्फ 10 मिनट में ये पास्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये मज़ेदार सा पास्ता, जिसको खाकर सभी को बहुत मज़ा आने वाला है। मज़ेदार सा पास्ता बनाने के लिए हम एक पतीला लेंगे और उसमें मैंने ये खुला पानी लिया है और इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और इसी के साथ हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। और ये मैंने एक पेने पास्ता लिया है, आप कोई भी पास्ता ले सकते हैं। मैंने ये पेने पास्ता लिया है और ये आधा किलो का पैकेट है, तो मैंने सारा लिया है क्योंकि मैं पूरी फैमिली के लिए बना रही हूँ और ये इतना टेस्टी बनता है कि कोई छोड़ेगा ही नहीं। तो पानी गर्म, हल्का सा गर्म हो गया है। अब हम इसमें पास्ता डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से बॉईल होने देंगे। तो पास्ते को थोड़ा सा हिलाते रहें क्योंकि पास्ता जो है नीचे जम जाता है तो नीचे तले में लग सकता है, तो इसीलिए इसको बीच-बीच में हिलाते रहें। तो देखिए हमारा पास्ता जो है बिल्कुल परफेक्टली उबल चुका है। तो एक बार इसको हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारा पास्ता जो है उबल गया है। अब हम इसको थोड़ा सा छान लेंगे, इसका जो हीटिंग है उसको हम बिल्कुल रिमूव कर देंगे ताकि हमारा पास्ता ज़्यादा ओवर कुक ना हो जाए और थोड़ा सा ठंडा पानी इसके ऊपर हम डाल देते हैं। तो आगे के लिए मैंने ये सारा सामान जो है तैयार करके रख लिया है। तो ये मैंने टमाटर लिए हैं जिनके सीड्स निकाल कर स्क्वायर शेप में काट लिया है, शिमला मिर्च को भी और प्याज को भी इस तरह से चौकोर पीसेस में कट कर लिया है। और दो प्याज हैं जिनको मैंने बिल्कुल बारीक बारीक चॉप किया है और जो टमाटर के बीज निकले थे उससे मैंने ये पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है, एक टमाटर और डाल के। साथ ही हरी मिर्च है, लहसुन है कटा हुआ और दूध है, मलाई है, घर की जो दूध की होती है वो हो, और ऑर्गेनिक हर्ब्स और चिली फ्लेक्स लिए हैं। बाकी मसाले मैं आपको साथ के साथ बताती जाऊंगी। तो एक लेते बड़ा सा पॉट या कढ़ाई कुछ भी आप ले लीजिए, उसमें डालेंगे हम कुकिंग ऑयल और इसको गर्म होने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे हमारा क्रश किया हुआ लहसुन और हरी मिर्च, दोनों को एक साथ डालेंगे और अच्छी तरह से इसको थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सा ही ब्राउन करना है। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे हल्का हल्का सा ब्राउन होने के बाद बारीक कटा हुआ हमारा प्याज। इतना टेस्टी और इतना डिलीशियस बनता है और एकदम से अचानक से इतना मन करे तो इस तरह से आप इसको बना के खा सकते हैं। बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसको भी हम हल्का सा सौटे कर लेंगे, इसको भी ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है हमें। तो हल्का सा प्याज जो है ब्राउन हो गया है, हल्का सा पिंक पिंक शेड आ गई है। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और इसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे मसाले, लाल मिर्च पाउडर और नमक डालेंगे। मसाले थोड़ा सा सावधानी से डालें क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली है तो तीखापन आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये डाल लिया है और अच्छी तरह से इसको हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हम हल्दी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हल्दी नहीं डालेंगे इसके अंदर बिल्कुल भी। और अब हम इसमें डाल देंगे हमारे स्क्वायर शेप में कटे हुए प्याज और स्क्वायर शेप में कटे हुए प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च सभी को एक साथ डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट के लिए इसको हम भून लेंगे मसाले के साथ। वैसे क्या होता है कि पास्ता बनाने के लिए सॉस बनानी पड़ती है, पिंक सॉस, वाइट सॉस वगैरह, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल क्रीमी हमारा पास्ता बनकर तैयार होगा। आप देखना आगे आगे। और मैंने ये रेड चिली फ्लेक्स और ऑर्गन हर्ब्स में डाल दिया है, वो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, अच्छी तरह से पका लेंगे मसाले में। और ये देखिए हमारा मज़ेदार सा मसाला बनकर तैयार हो गया है पास्ता के लिए। और अब टाइम आ गया है, इसमें हम पास्ता डालेंगे हमारा बॉईल किया हुआ। तो ये देखिए बड़ा सा पोट है और ज़्यादा मात्रा में मैं बना रही हूँ, आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो सारा पास्ता हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से मसाले के साथ सारे पास्ता को हम कोट कर लेंगे। और आगे आगे देखिए हमारा पास्ता किस तरह से क्रीमी बनने वाला है बिना किसी सॉस के। तो ये देखिए मसाले में अच्छी तरह से सारा हमने पास्ता कोट हो गया है, अच्छे से सारी सब्जियाँ वगैरह पास्ता से लिपट चुकी हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध। क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए आप चाहे तो ज़्यादा दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक कप ही मैंने इसमें मलाई डाली है, जो दूध के ऊपर आती है ना, बस वही मलाई ली है। बाहर से कोई क्रीम वगैरह हम लेकर नहीं आए हैं, जो दूध के ऊपर आती है वही मलाई ली है। एक कप दूध और एक कप मलाई, और अच्छी तरह से सारे पास्ता के अंदर हम इसको मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए हमारा क्रीमी सा पास्ता बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। अगर आपको दूध कम लगता है तो थोड़ा सा दूध आप इसमें ऐड कर सकते हैं, बाद में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये देखिए सारा मलाई जो हमने डाली थी और जो दूध डाला था वो बिल्कुल उसकी वजह से हमारा पास्ता जो है बिल्कुल क्रीमी सा बन गया है। लेकिन इसको और क्रीमी टेक्सचर देने के लिए मैं इसमें डालूंगी एक कप मेयोनीज़। जो वेज मेयोनीज़ आता है प्लेन वाला सिंपल, वही वाला मेयोनीज़ मैंने इसमें ऐड किया है। और देखिए इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और हमारा मज़ेदार सा यम्मी सा पास्ता बनकर तैयार हो गया है। तो देखा आपने, बिना किसी सॉस के भी हम इस तरह से मसाले में और क्रीम से लिपटा हुआ हमारा पास्ता बनकर तैयार हो सकता है। और देखिए बिल्कुल पेने पास्ता के अंदर तक जो है सॉस जा चुकी है इसकी, और बहुत ही मज़ेदार सा हमारा पास्ता बनकर तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छी और बढ़िया खुशबू आ रही है इसके अंदर से। अब आप बिना किसी टेंशन के, बिना की सॉस बनानी पड़ेगी, आ, मैदा कच्चा रह जाता है तो सॉस बिल्कुल बेकार हो जाती है, टेस्ट अच्छा नहीं आता, तो ऐसी कोई टेंशन ही नहीं है इसमें। जब आपका मन करे फटाफट से आप इसको बना सकते हैं। तो बस हरा धनिया डालेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। साथ ही मैं इसमें बढ़िया सा बेहतरीन टेस्ट लाने के लिए एक पैकेट मैगी मसाला का डालूंगी और अच्छी तरह से सारे मसाले को हम इस पास्ता के अंदर मिक्स कर देंगे। और उसके बाद इसका टेस्ट देखिए मज़ेदार आएगा, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया।
आज तो मेरे बच्चों की मौज होने वाली है, बहुत ज़्यादा मैंने पास्ता बनाया है, खुलकर खाएँगे मज़े से। और अब बारी आती है सर्व करने की। बच्चों को इंतज़ार नहीं हो रहा कि मम्मी बस जल्दी से प्रेजेंटेशन कर दो और हमें खाने को दे दो। <laughs> तो फटाफट से मैं इसके अंदर इस तरह से सर्व करूँगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कितना क्रीमी क्रीमी हमारा पास्ता बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है और वो भी बिल्कुल दस मिनट में। ना कोई अलग से प्रोसेस करना, सब्जियाँ सौटे करनी है, सॉस बनानी है अलग से, कोई मतलब नहीं, सिर्फ वन पॉट पास्ता रेसिपी है ये और बिल्कुल इजी, सिंपल और क्विक रेसिपी है। तो सो फ्रेंड्स, आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी टेस्टी पास्ता की रेसिपी के साथ आज का वीडियो करते हैं ख़त्म। तो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच करें और अपने घर में ट्राई करें ये मज़ेदार सा पास्ता की रेसिपी, और अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके मुझे मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching, bye and take care.